नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं हिंदी गद्य की विधाएँ, नाटक, कहानी, उपन्यास, निबंध, रेखाचित्र और रेखाचित्र और संस्मरण में अंतर हम पढ़ चुके हैं। यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उन्हें देख सकते हैं। देखिए, रेखाचित्र से मिलती जुलती विधा है संस्मरण, जिसके लिए अंग्रेजी शब्द है मेमोयर्स। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, कहीं से भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि कहीं से कोई भी प्रश्न आ सकता है और जहाँ से भी स्किप किया और वहीं से आ गया तो आपका नुकसान हो जाएगा, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। जैसा कि आपको पता है कि संस्मरण को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, मेमोयर्स। चलिए परिभाषा पढ़ते हैं। संस्मरण का तात्पर्य है सम्यक स्मरण, अर्थात जब लेखक अनुभूत की गई घटनाओं का या किसी व्यक्ति या वस्तु का मार्मिक वर्णन अपनी स्मृति के आधार पर करता है तो वह संस्मरण कहलाता है। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि लेखक अपनी स्मृति मतलब अपनी याददाश्त के आधार पर किसी अनुभूत जिसने उसके दिमाग को, उसके मन को गहराई से छू लिया हो, अनुभूत की गई घटना या किसी व्यक्ति का मार्मिक वर्णन करता है तो उसे कहते हैं हम संस्मरण। जैसे महादेवी वर्मा के अनुसार संस्मरण लेखक की स्मृति से संबंध रखता है और स्मृति में वही अंकित रह जाता है जिसने उसके भाव या बोध को कभी गहराई से उद्वेलित किया हो। संस्मरण की विशेषताएं। संस्मरण स्मृति के आधार पर लिखे जाते हैं। संस्मरण वास्तविक या यथार्थ प्रधान होते हैं, मतलब जो संस्मरण होता है वो सत्य घटना पर आधारित होते हैं। संस्मरण किसी महान व्यक्ति का होता है। हाँ, संस्मरण विवरणात्मक शैली में लिखा जाता है। संस्मरण अभिधामूलक होता है। संस्मरण का संबंध सदैव अतीत या भूतकाल से होता है। शुरू करते हैं हिंदी संस्मरण। संस्मरणों को लिखने का प्रचलन आधुनिक काल में पाश्चात्य प्रभाव के कारण हुआ है। संस्मरण लेखक के क्षेत्र में हमें अत्यंत प्रौढ़ और श्रेष्ठ रचनाएं हिंदी साहित्य में उपलब्ध होती हैं। सरस्वती, माधुरी, सुधा, विशाल भारत जैसी पत्रिकाओं के माध्यम से हिंदी में संस्मरण साहित्य का अवतरण हुआ। याद रखिए, सरस्वती पत्रिका, माधुरी, सुधा, विशाल भारत जैसी पत्रिकाओं में सबसे पहले संस्मरण प्रकाशित होने शुरू हुए थे। इन्हीं के माध्यम से संस्मरण जो है वो अवतरित हुए थे। कुछ विद्वान, अब जो हिंदी का प्रथम संस्मरण कौन सा है और प्रथम संस्मरणकार कौन से हैं, इस पर विद्वानों में थोड़ा सा मतभेद है।
कुछ विद्वान पदम पदम सिंह शर्मा के संस्मरण को पहला संस्मरण मानते हैं और कुछ विद्वान 1907 में प्रताप नारायण मिश्र पर रचित बाल मुकुंद गुप्त के संस्मरण को हिंदी का प्रथम संस्मरण मानते हैं। तो संस्मरण के तौर पर हिंदी का प्रथम संस्मरण कौन सा है? प्रताप नारायण मिश्र पर रचित बाल मुकुंद गुप्त का संस्मरण, जो 1907 में लिखा गया। चलिए शुरू करते हैं। संस्मरण संस्मरण साहित्य को। इसे चार भागों में बांटकर हम पढ़ेंगे। प्रारंभिक युग 1900 से 1918, छायावाद युग 1918 से 1936, छायावादोत्तर युग 1936 से 1950, उत्तरवर्ती युग 1950 से अब तक। संस्मरण साहित्य की जो शुरुआत हुई थी दोस्तों, वो हुई थी द्विवेदी युग से। कहाँ से? द्विवेदी युग से। जबकि नाटक कहानी की शुरुआत कहाँ से हुई थी? भारतेंदु युग से। लेकिन संस्मरण एक ऐसी विधा है जिसकी शुरुआत हुई थी द्विवेदी युग से, याद रखिएगा। अब पढ़ते हैं प्रारंभिक युग। इस युग में जीवनी परक संस्मरण लिखे गए। याद रखिए प्रारंभिक युग में किस तरह के संस्मरण लिखे गए? जीवनी परक। ये संस्मरण सरस्वती पत्रिका के माध्यम से प्रकाशित हुए। ये संस्मरण प्रवासी भारतीयों द्वारा लिखे गए। प्रवासी भारतीय कौन थे? जो विदेशों में रहते थे और विदेशों के रहन सहन को भारतीय लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, अपने अनुभवों को लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, ताकि भारतीयों को पता चले कि विदेशों में कैसा रहन सहन है। इस युग के निबंधकार, संस्मरणकार और संस्मरण देखिए दोस्तों, पदम सिंह शर्मा जो है वो छायावाद के हैं, गलती से यहाँ लिखा गया, याद रखिएगा। पदम सिंह शर्मा की संस्मरण है प्रबंध मंजरी, लेकिन ये छायावाद के हैं, याद रखिए। महावीर प्रसाद द्विवेदी जो है वो प्रारंभिक युग के हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी अनुमोदन का अंत 1905 इनका प्रकाशन वर्ष है इनके संस्मरण का। सभा की सभ्यता भी महावीर प्रसाद द्विवेदी का संस्मरण है, 1907 में लिखा गया था, प्रकाशित हुआ था। विज्ञान आचार्य बसु का विज्ञान मंदिर 1918 में प्रकाशित हुआ था। बाल मुकुंद गुप्त का संस्मरण है हरिओध जी के संस्मरण, उल्लेखनीय है ये प्रारंभिक युग के उल्लेखनीय संस्मरण। अब पढ़ते हैं छायावाद युग के संस्मरण। इलाचंद्र जोशी, वृंदावन लाल वर्मा, महादेवी वर्मा, पदम सिंह शर्मा, रा, राजा रा, राधिका रमन प्रसाद सिंह, श्री राम शर्मा, ये हैं छायावाद युग के प्रसिद्ध संस्मरणकार। देखिए इलाचंद्र जोशी का प्रसिद्ध संस्मरण कौन सा है? मेरे प्राथमिक जीवन की स्मृतियाँ। वृंदावन लाल वर्मा के कुछ संस्मरण।
महावीर श्री राम शर्मा के हैं शिकार 1936 में लिखा गया था। महादेवी वर्मा के हैं रम, रामा, बिंदा, साबिया, बिट्टो, घीसा। छायावादोत्तर युग के अब कुछ संस्मरण पढ़ते हैं दोस्तों। देखिए, महादेवी वर्मा के संस्मरण जो छायावाद युग में लिखे गए थे, स्मृति की रेखाएँ, पथ के साथी, स्मारिका, मेरा परिवार, इनके प्रकाशन वर्ष भी साथ लिखे गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। दोस्तों, संस्मरण और रेखाचित्र में जो अलग करने की बिंदु है वो बहुत ही कम है, मतलब बहुत ही छोटे छोटे पॉइंट हैं जो इन्हें अलग करते हैं। कई बार एक ही चीज़ को संस्मरण और रेखाचित्र में दोनों में शामिल कर लिया जाता है। राधिका रमन प्रसाद सिंह का टूटा तारा 1940 में लिखा गया था। राम वृक्ष बेनीपुरी का लाल तारा 1938 में, मील के पत्थर उन्नीस सौ सत्तावन में, प्रकाश चंद्र गुप्त की पुरानी स्मृतियाँ उन्नीस सौ सैंतालीस, शिव पूजन सहाय का स्मृति शेष उन्नीस सौ सतासी में लिखा गया। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जिंदगी मुस्कुराई उन्नीस सौ तिरपन में, संस्मरण भूले हुए चेहरे। उत्तरवर्ती युग के जो संस्मरणकार और संस्मरण हैं वो आप पढ़ते हैं। बनारसी दास चतुर्वेदी, हमारे आराध्य संस्मरण, विष्णु प्रभाकर की यादों की तीर्थ यात्रा उन्नीस सौ इक्यासी में लिखा गया। हम सफ़र मिलते रहे उन्नीस सौ छियानवे में लिखा गया स्केच और संस्मरण। राहुल सांकृत्यायन के बचपन की स्मृतियाँ, जिनका मैं कृतज्ञ हूँ, मेरे असहयोग के साथी। हरिवंश राय बच्चन का संस्मरण है नए पुराने झरोखे उन्नीस सौ बासठ में लिखा गया। शांति प्रिय द्विवेदी का संस्मरण है स्मृतियाँ और कृतियाँ उन्नीस सौ छियासठ में लिखी गई। उपेंद्र नाथ अश्क के संस्मरण मंटो मेरा दुश्मन, ज़्यादा अपनी कम पराई, अज्ञेय के स्मृति लेखा उन्नीस सौ बयासी में। फणीश्वर नाथ रेणु का वन तुलसी की गंध उन्नीस सौ चौरासी में लिखा गया संस्मरण प्रकाशित हुआ। जगदीश चंद्र माथुर का जिन्होंने जीना जाना उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित हुआ। कृष्णा सोबती का हम हम हशमत 1977 में प्रकाशित हुआ। विद्या निवास मिश्र का चिड़िया रैन बसेरा 2002 में प्रकाशित हुआ। रविंद्र कालिया का सृजन के सहयात्री गालिब छुटी शराब 2000 में प्रकाशित हुआ। दोस्तों, ये सभी जो संस्मरण और संस्मरणकार हैं, ये सभी एग्ज़ाम में आए हुए बहुत ही इम्पोर्टेंट संस्मरण और संस्मरणकार हैं। इन्हें आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि स्मृति की स्मृतियाँ और कृतियाँ किसका संस्मरण है? तो शांति प्रिय द्विवेदी का। या किस विधा का, ये भी पूछ लिया जाता है कि ये किस विधा के सं, किस विधा की कृति है, संस्मरण की, रेखाचित्र की, नाटक या कहानी, इस तरह से भी प्रश्न आते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।